आपकी माताएं और आपकी बहनें आप उन्हें वस्तुओं में बदल रहे हैं। आपको इसके खिलाफ विरोत करना चाहिए। मैं सैकड़ों ऐसे लोगों से मिला हूँ, वो कितने विकृत बन गए हैं। ये नैतिकता का मामला नहीं है, ये मानसिक स्वास्थ के समस्या है। अब वो कहने लगे हैं कि माहिलाओं के लिए भी ये सब देखना फैशन है। आप सबसे बेवकूफी वाली चीज़ें कर रहे हैं। उस माहिला पर अपनी मां का चहरा लगा कर देखिए। मुझे लगता है आप समझ जाएंगे। नमस्कारम सद्गुरू, ऐसा लगता है, अशलील वीडियो देखना कैसे रोकें, ये इंटरनेट पर सबसे ज्यादा खोजा जाने वाला सवाल है। मेरे कुछ पूर्व सहपाथी हैं जिनें इसकी लट लग गई थी, जिससे उनका जीवन ओन्धे मुह गिर गया। लोगों को लट क्यों लग जाती है और वो कैसे इससे आसानी से बाहर आ सकते हैं। जन्म का हिस्सा है, हम इसकी वज़े से यहाँ हैं। हम यहाँ इसके लिए नहीं हैं, हम यहाँ इसकी वज़े से हैं। हमारा जन्म इससे हुआ है तो ये बस सही या गलत का सवाल नहीं है ये बस ऐसे है बाकी जानवरों के लिए प्रकृती उनकी कामुकता को नियंतरित करती है क्योंकि उनकी कामुकता मौसम से जुड़ी है बाकी समय उन्हें पता भी नहीं होता कि कौन नर है, कौन मादा है तो प्रकृती उन्हें नियंतरित करती है आपको क्या लगता है क्यों ये नियंतरित प्रकृती ने आप पर नहीं किया क्योंकि इसने भरोसा किया कि आपके पास थोड़ा ज्यादा दिमाग है लेकिन आप ये साबित करने में लगे हुए हैं कि आपके पास वो नहीं है हाँ क्योंकि कम उम्र में अगर आप ये चीजें देखेंगे तो आपके दिमाग में कुछ और नहीं चलेगा तो इस प्रक्रिया में मैं कहूंगा महिलाओं के पास बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और इन चीजों को रोकने की जरूरत है क्योंकि इसके बारे में कोई कुछ भी नहीं बोल रहा है और अब वो कहने लगे हैं कि महिलाओं के लिए भी ये सब देखना फैशन है कोई कह रहा है कि ये सेक्स एजूकेशन है नहीं नहीं ये इन में से ऐसा कुछ भी नहीं है जो भी थोड़ी बहुत लड़ाई हुई या जो संघर्ष महिलाओं को जहलना पड़ा उसकी वज़े से एक हद तक शारिरिक स्वतंतरता आपको मिली है आप इसे अशलील विडियो के जरीय वापस फैक रही है इसका मतलब आप वैसे ही एक वस्तू है अगर आप मनुष्य बनना चाहती है तो आपको इसके खिलाफ विरोत करना चाहिए सडकों पर नहीं आप जहां भी ये देखें आपको इसे वहीं रोक देना चाहिए आपको समझना चाहिए ये किसी के आनंद, किसी के मजे किसी के उभोक के बारे में नहीं है ये महिला को खिलोना बना कर आपको वस्तू की तरह पेश करने के बारे में है अगर महिलाएंस का जिमा नहीं उठाती है तो इतनी अकल अभी तक पुर्षों को नहीं है जब तक वो उपर नहीं उठते हैं और खास कर मैं सैक्डो ऐसे लोगों से मिला हूँ कम उम्र में ही वो इन चीजों में पढ़ गये और कितने विक्रिद बन गये हैं और अपने आसपास के लोगों के साथ सार्थक रिष्टे बनाने के लिए खुद के भीतर वो कितना भुगत रहे हैं। वो इतनी बुरी हालत में हैं कि मैं आपको ये सब बताना भी नहीं चाहता। ये चीजें उन्होंने मुझे बताई हैं। उस वजह से उन्हें कितनी तकलीफें जहिलनी पड़ी क्योंकि उन्हें छोटी उम्र में ही इस चीज की लप लग गई। तो इससे छुटकारा कैसे पाया जाए। आपको ये समझना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया प्रकृती ने आपको एक विशेश बंधन से मुक्त किया है। ये सोच कर कि आप एक जागरूक जीवन है। आप हर चीज जागरूकता से करेंगे। इसका मतलब ये नहीं कि हर समय आप बस वही चीज करते रहें। प्रजनन प्रक्रिया। तो ये भोग के बारे में नहीं है। ये आनंद के बारे में नहीं है। ये प्रेम के बारे में नहीं है। ये बस एक मजबूरन आदत है। If you do not understand compulsiveness is slavery, then what to do with you? अगर आप नहीं समझते की आदतन मजबूरी एक गुलामी हैं, तो आपके साथ क्या किया जाएं? आप नहीं समझते कि आदतन मजबूरी एक गुलामी है, सिर्फ जागरुकता में ही हमारी मुक्ती है, तो इसे छोड़ने की जरुवत नहीं है, बस उधर जाना ही नहीं है, बस इतना ही, इसमें छोड़ना क्या है? क्या यह यहां हो रहा है? नहीं, यह मेरे सिर में हो रहा है, हर सुविधा जो आपके पास आती है, आप उसे अपनी बर्बादी के लिए प्रयोग करना चाहते हैं, अरे इसमें नुकसान क्या है सद्गुरू? नुकसान यह है, आपकी माताएं, आपकी बहने और आपके पास की सारी महिलाएं, आप उन्हें वस्तुओं में बदल रहे ह मैं यह नहीं कह रहा कि आप सभी ब्रह्मचारी बन जाएं और कहीं चले जाएं, नहीं, यह कुछ विशेश लोहों के लिए है, जिनकी ऐसा करने की क्षमता है, लेकिन आपको अपना जीवन एक गरिमा पून तरीके से जीना चाहिए, इसमें गरिमा कहा है? अश्लील फिल्म अधि जन संख्या की गरिमा चीन कर, आपको कोई आनन्द मिलेगा? यह घिनोना है. यह नैतिक्ता का मामला नहीं है, यह मानसिक स्वास्त के समस्या है. आप समझ रहे हैं? यह मनोरोग का मामला है. तो यह नैतिक्ता नहीं है, आप मनोरोगी बन रहे हैं. सिर्फ इसलिए कि आप अपने दोस्तों के बीच कुछ भद्दा देखकर ही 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 करते हैं, तो यह मत सोचिए, आप कुछ बहुत बड़ा काम कर रहे हैं. आप सबसे बेवकूफी वाली हरकत कर रहे हैं. अगर आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही है, तो जो असलील फिल्म चल रही है, उ इस महिला पर अपनी मां का चहरा लगा कर देखिए. मुझे लगता है आप समझ जाएंगे.